हाई फ्रेंड मैं नंदला और आपके यूटूब मैं सवाटिका में स्वागत करते हैं हम लोग आज देखेंगे साउथ वेस्टर्न डिविजन का कुश्चन पेपर देखेंगे और यह कुश्चन पूझा गया गया था यह सेक्शन कंट्रोल का कुश्चन पेपर था यह सेक्शन कंट्रोलर जो है गुट्स गार्ड और स्टेशन मास्टर एसम और सेक्शन कंट्रोलर एक यह जैसे आते हैं तो हम लोग स्टार्ट करते हैं टोटल एक सो दस कुश्चन है कि स्टार्ट करते हैं पहले नंबर का कुश्चन देखेंगे कि पहला नंबर का कुश्चन डी कोड एनमजी एनमजी का क्या होता है एनमजी का फुल फार्म क्या होता है तो यह होता है लियू कृडियें को आपका को तयों है कि य। दोस्रा नंबर का कूशिंट अचर्षा है कि कि स्टेशनों पर karaoke में दिये गए तो इस टोईरो सब्क्रीन इय। जो कि स्गेशन ने एस आई ए नेश्ट कोंशन है ए गई है है कि तो यहां कह रहाँ प्रकार के सिंघनल होती है तो शो कितने प्रकार के होते हैं तो चारपकार के सउमिटे हैं मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूं कितने ही प्रकार के होते हैं तो चार प्रकार के होते हैं, नेस्ट कोईशन है बाहरी सुरच्छा और्डिट का मतलब क्या होता है, मतलब external safety audit means what? तो ये होता है, विदेशी रेल्डवेपर सुरच्छा टीम दौरा लेखा परिच्छा, का आप्सन नंबर आपका भी सही है नेस्ट कुशन है पांज नंबर का कुशन है डबलू यल आर आर यम लएसबी कोज में क्या मतलब होता है तो यह मतलब होता है गार्ड वैगन गार्ड वैगन जो होते हैं उसी को कहते हैं डबलू यल आर आर यम का फुलपा है गार्ड वैगन को नेस्ट कुशन है याड दुरगटना को इंगित करने के लिए दुरगटना सायरन क्या होता है तो अगर याड दुरगटना में दुरगटना होता है तो उसमें कौन सा सायरन बजाये जाएगा कितनी हुूटर वजये जाएंगे तो यह बजाएते हैं दो लंबबे समय तक रबजा जाए जाएँगे आफसा नम्बर आपका भी सई है यह सुर्ली एस तुर्ट कुंश्णन थिसक्र incidence है, एक बैगन में फ्लेट टार के कारण है कि एक बैगन है तो उसमें फ्लेट टार के कारण क्या हो सकते हैं तो होते है ब्रेक्वाइंडिंग भू सकते हैं आप तरन नमबर आपका कि सबस्क्री है नेस्ट कोईशन है, कार समय तालिका के लिए एक उधारण है, डबलू टीटी क्या होता है, तो यह होता है विशेश नर्देश दिये होते हैं उसमें डबलू टीटी में, तो आपसा नमबर आप पर्टी सही है, नेस्ट कोईशन है, वाडजिक कलर्क से वाहन रिलीज मेमो को सिवकार करने से पहले स्टेशन मास्टर या यार्ड मास्टर दोरा निमलिखित सुनिश्चित किया जाना चाहिए, तो क्या सुनिश्चित वो करेगा, तो वो करेगा सभी वैगन दरवाजे बंद है, तो आपसा करेख नंबर आपका डिस इए, Next question है, M,S,M,A,C, MS,M, S,D,AC, मैसूर,D,Vision के खंड मे उपलद फराड़ी क्या होती है, तो उपलत प्राड़ी MSDAAC कोई है तो उसके बीच में क्या होता है तो SKLR और SBHR के बीच में होता है नेस्ट कुश्चन है गैर पूल किये गए बैगनों की पहचान की जाती है तो ये किये जिता है EMP अंकन द्वारा EMP मार्किंग के द्वारा किया जाता है नेस्ट कुश्चन है ये तीन वैगन के डीबी को 60 वैगन बॉक्सियन वैगन ट्रेन में अलग किया जाता है तो ब्रेक पावर प्रसेद कितना हो जाएगा अगर यहां 60 वैगन है इसको हम थोड़ा इस्तार करते हैं तो यह हो जगा तीन बटे 60 गुड़े 100 इसको काट दीजिए यहां तीन बटे 60 गुड़े 100 तीन 20 हो जाएगा और 10 गुड़े 100 काट देंगे तो यहां से होगा 5 पांच परसंट कम हो जाएगा तो 95 परसंट आजाएगा आप्शन नमबर आपका सी सही है नेस्ट कुशन है जोनल अस्तर में टाइम टेबल कमेटी के अधिश कौन होते है तो जोनल अस्तर में टाइम टेबल के कमेटी के अधिश कौन होते है तो यहोते हैं PCOM होता complication है में और दिस हैे नेस्ट बॉस्टव सी नमें मैसू ड्रीजन में टर्मिनल्स इस्टेशन की संख्या कितनी है तो मैसू ड्रीजन में तीन टर्मिनल्स इस टेशन आपसन नमबर ती सही है नेस्ट कुउशन है यल्सी गेट के वर्गी करण के लिए मान दंड होता है तो T V U होता है आप्सन नंबर आपका C सही है टेन वेहिकल यूनिट होता है नेस्ट कुउशन है टककर की रोब धाम के लिए नया नमाचार क्या है तो ए सी डी होता है कि नेश्ट कोइन है दाच्षेट पूर्व प्रधान कारियाल है विलासपुल और दस्षिट पर्शिव रेलियों का प्रधान कारियाल है नेस्ट कुशन है नेस्ट कुशन एक बी एलसी ट्रेन में कितने वी एलसी इकाई जुड़ी होती है तो एक बीएल्सी ट्रेन में कितने वी एलसी कि काईयां जुड़ी होती है तो यहां पर के आफ़्टनब़टी सही है तनी कैसे यह एक जीडियर्च में पांच यह जोड़ी जाते हैं कर एक बी एलसीटेन में नो इसमें दिया हुआ है लेकिन हमको लगा पांच होता है हो सकता है मैं सूर्ड विज्ञ लूब नेस्ट कुईस्टन है रेले बोर्ड द्वारा जारी अमान यातायात के अमसार चू प्राट्टिक्ता एट ट्राफिक है तो यह है मिलेटरी यातायात है आप्सान नमबर क्या होता है तो यह होता है बोगी ओपन वैगन हाई हाई साइटेड इयर ब्रेक हाई स्पीड होता है आप्सान नमबर आपका सी सही है क्या होता है तो ब्लाक आप्रेशन का समय होता है आप्सान नमबर के सही है इस्टा के सुत्र में टी का अर्थ है ब्लाक आप्रेशन का समय होता है कि दच्र परेशन रेलेवेड में SPA आर्टी उपलब्ध है तो कहां पर उपलब्ध है तो सभी में है मैसोड इवेजन में है होगली में है और शिकंद्रबाद में है तो सभी में है वैगनों को अनलोडिंग करने किसे पहले ट्रॉफिक स्टाफ द्वारा सुनिशित किया ज आफशन नमबर आपका सी सही है नेस्ट कुशन है है आंत्रिक सुरच्छा आडिट का मतलग क्या होता है तो ए आफ्चन सही है क्या है रेल्वे के भीता सुरुच्छा टीम दौरा लेखा परिच्छा आफ्शन नम्बर एस है एक सेक्षन में 24 घंटे से अधिक में निप्टा जा सकता है तो सेक्षन चमता सेक्षन नम्बर एस है एक सेक्षन में 24 घंटे से अधिक में निप्टा जा सकता है नेस्ट कुछन है निम में से कौन सा भारतिय रेल्वे का आई टीविंग है आई टीविंग है तो सी आर सी आर आई एस है आप से नम्बर एस आई है नेस्ट कुछन है रेल्वे में अनुसंधान संगठन कहां है तो डी आर डी असो है रेल्वे में अनुसंधान संगठन है किसमें है आर डी असो में है नेस्ट कुछन है लोकों में से किसके पास सबसे अधिक फ़र्स प प्रेमियम रहक बीपी सी आमान होगा यदि एक परिच्छा स्टेशन में 24 गंटे से अधिक के लिए खड़ा होगा दोसरा बारा गंटे के लिए बारा दिनों के बाद लोड हो रहा है चार से अधिक गईवियों का प्रतिस्थापन है तो सभी सकती है पहला दूसरा तीसरा ती सब्सक्राइब को और अन्य खतरनाक सामानों की कनेक्शन के लिए आई यार सी ये में रखे जाते हैं तो यह लाल ट्रेफिक रखे जाते हैं आप से नंबर भी सब्सक्राइब का ड्रील हो यां घ्रेल यार से टक टरीय ड्लूर से तक कारण करता है यह करता है वह वोनगलोड से क्रींसा आङी रखे जो देचण क्या होता है तो पाहला दूसरा तीसरा सही है अफसर नंबर ये शही है क्या है गर्म धुरा वाक्स भी ए रेड हट एक्सल है और ग्रीस यह तीनों हैंवी पार्ट नहीं हो सकता है हैंवी सांद नहीं है नेस्ट कुशन है यह हाट एक्षल है तो नेस्ट कुशन है अच्छा डबलू लोको मोटिंग में इंगित करता है तो यह बोता है बड़ी लाइम या ब्राड गेज कह सकते हैं आपसा नमबर की सही है कौन सा डेट हमेसे खुला रहता है तो नर्लस का गेट हमेसे खुला रहता उसके करनचार नहीं होता है त्वार 25 कमें अ क funciona जब तक करशल में परिवर्तन होता है तो लोके लाकरत को चाहिए अगर ऐसा हो ओर हो रहा है तो क्या कर सकते हैं डिनिटी टेस्ट करें और नेस्ट कुशन है कि दरान राइट लाइन पर आने वाली एक आईयों को प्रिविष्ट के लिए प्रिविष्ट के लिए प्रथम एकाई प्रिविष्ट करने का अजिकार है तो इसके पास होता है सिग्नल आप को ना होता आप्शन नंबर प्रिविष्ट करने का अजिकार क्या है तो सिग्नल को आप करना होता है आसे और के स्टेशन पर एक से प्रारमिक तेशन पर एक ट्रेन शुरू करने के लिए सब्सक्राइबूर। तो यह होता है बी पी-सी जारी करता है यह सब्सक्राइब कर跑 है शुरू करते समय चालू होता है प्लाक पर श़ुमेट पर सं narcissboro तो लाइन ट्रेन आन लाइन होता है आप्ट्रेन शरू करते समय चालो तो ब्लाक इस्टूमेन पर संखेत दिखाया जाता है तो ट्रेन आनलाइन दिखाया जाता है दिखाई देता है, नेस्ट कुच्चन है, चालिस नमबर का कोच्चन है, ट्रेन के वाहन मार्ग दर्सन में वीतरण सामिल होता है, तो ाफचन नमबर डी शही, ट्रेनर रचना होताई, आफचन नमबर डी, 41 नंबर का कुछ है माल ट्रेन द्वारा अनुगम माल ट्रेन द्वारा अनुमत छतिग्रस्त वाहन इंजन की अधिक्तम संख्या होती है एक होनी चाहिए माल ट्रेन द्वारा अनुमत छतिग्रस्त वाहन या इंजन की अधिक्तम संख्या होती है एक नेस्ट कुश्चन है पांडुलिपिक में निंगे फार्म जारी नहीं किया जाएगा टीडी 1425 जारी नहीं किया जाएगा इस स्टाप सिग्नल के पहले बारे मिन बताता है तो क्या बताता है डिस्टेंस सिंग्नल बताता है ते आगे का आस्पेक्ट क्या होगा इस पूझे एक आस्फ लाइन पर नहीं रखा जाएगा कि यात्री ले जाने वाली यात्री यात्री ट्रेंड ले जाने वाली वाला यात्री जब लोको पालेट ने एक रुकावट की सिग्नल चेतावनी को नोटिस किया और आगे कोई विवराण नहीं देखा जाता तो दिन में और रात में दो मिनट रुकने के बाद वा अगले ब्लाग सेक्षन तक आगे बढ़ेगा सावधानी से आगे बढ़ेगा con को से चीट का से स्लीट परत Landчтоी होता है तो एलार्म चायन पूलिं नुन होता है आप जलिए संकेत द्वारा पहेचाना जाता है तो ए मारकर पहेचाना जाता है आपसन नमबर का है ऐसा है n 28 नमबर है तीज एमेम से अधिक या कई फैक्चर का रेल होने पर ट्रैक द्वारफ रमाड़त किया जाता है तो किसकी द्वारज द्वाराई कि धिए प्रमाडवित किया जाता है तीस हम अधिकार मेरी फेकर जारी जाये लुए प्राधिकित अधिकारी के द्वारा जारी किया जाएगा आपसे नमबर आपका सी सही है नेश्ट को चन्नल ट्रक मार्गी पर जब यातायात या उसे अधिक समय के भी वाधित होता है तो इसे यातायात की गंभीर अव्यवस्था के रूप में जाना जाएगा छे घंटे आपसे नमबर डी सही है ट्रेंड मार्गो पर जब यातायात या उसे अधिक समय के लिए बाधित होता है तीसे यातायात के गंभीर अव्यवस्था के रूप में माना जाता है छे घंटे तक नेस्ट प्रसनेय इर्ट में कितनी बार समय शार्णि बदर बली जाती है तो एक वर्च में एक ही बार बदर जाएगी समय शार्णि प्लॉचित कि पॉस्ट है डावल लाएन ब्लाग सी स्टेशन पर कई पहलू सिगनल सरे सट्ट्रnah सेक्षन के बीच होता है कि तो अक्तिक्लास मनेटिकल आसपक्ट सिग्नल्लिंग कि संज्ट्रेशन ब्रइंट इन विड THIS ला से निहाजुट को सकता है , नियुक्व सकता है . करते डियंगे , इस्टेशन मास्टर और टी आई , अवद के योगिता प्रमाण Всёैं के लिए jako। तो कुछ इस्टेशन के गार्ड को करेगा कि नेस्ट कुशन है कि बील्सी सेट में कितने बैगन होते हैं यह यह बील्सी सेट में पांच बैगन होते हैं यह बील्सी सेट में पांच बैगन होते हैं नेस्ट कुशन है एकल लाइन बिद्धुती कृत वरगी में इस प्रकार के बलाक उप्रदान किये जाते हैं तो डेड़ो दोरा नेस्ट कुशन है गार्ड अगले महत्पोर्ड स्टेशन के स्टेशन मास्टर को ट्रेन के संचालन में क स्टेशन की सुचना देगा और में बित्रंण तरज करेगा तो किसमें बित्रंद हैं सी टीआर में घरेगा। और आपका कब सुल cow दीटा जाता है तो कब भरा जाता है कि मेहिने में एक भार जाएगा देडि़ा दित बाल चाहिए घा चेपभाएगत जर दीट करता है तो उसका लोको पालेट रूप कर सीन्टी बजाएगा और आवचेक रूप से हर संभ़ सौर अतर निपटे को कि कमे झाल्यजन करके स्पीट को कम करके यह कुश्चन है यहां तक कि अगर टेल लैंब टेल बोर्ड नहीं दिखा है तो ब्लाक सेक्शन को बंद करने की प्रेक्रिया की आउशकता नहीं है यह प्रदान किया गया हो तो कहां प्रदान किया जाता है यह बीपी एसी में किया जाएगा आपसन नंबर आपका सी सही है यहां तक कि अगर टेल लैंब टेल बोर्ड नहीं दिखा है तो ब्लाक सेक्शन ब्लाक सेक्शन को बंद करने की प्रेक्रिया की आउशकता नहीं है यह प्रदान किया जाता है तो किस में प्रदान किया जाता है बीपी एसी में प्रदान किया जाएगा आपसन नंबर आपका सी सही है एक्सेट नंबर का कुशन है साउधानी के आदेशों के रिकार्ड फाइल की अवद के लिए संरच्छित किया जाता है तो छे महिने तक संरच्छित किया जाता है साउधानी के आदेशों के रिकार्ड फाइल की अवद छे महिने के लिए संरच्छित किया जाता है नेस्ट कुशन है कि स्टेशन मास्टर पूना डिविजन में है 12 महीने तक एक साल तक लेकिन यहां पर 6 महीने दिया गया है यह मैसो डिविजन का कुशण है इसको हो सकता है वहां पर 6 महीने हो लेकिन हमारे सेंटर रेलोई में बारा मंत्र मंत्र एक वर्ड्स है एक वर्ड्स तक रखेंगे तो हर डिवीजन का स्टेशन मास्टर रिले रूम कुंजी को स्टेशन स्टाप को हस्ताजे प्रदाव करने के बाद सौंप देज़गा रिले रूम कुंजी रजिस्टर में सौंप एगा कि नेश्ट कुचन है टर्रहररर रंग प्रकाश यह रखा गया सेंट सिग्नल और दिस सिग्नल प्लेस इन कंड लाइट एरिया यह अध्यार के संधित प्रकाश पॉजिशन ल्यटा आप्शन नमबर को कि सिसंध यह नेश्ट क्योश्ट इब कि टी वी यू का फुल फार्म क्या होता है तो आपसे नमबर टेंड वेहिकल यूनिट होता है कि आपसे नमबर आपका सी सही नेश्ट कुशन जब एक परकार सिजनल नया खड़ाया शिप्ट किया जाएगा तो यह किया जाता यह सोभी में इस अज सोचित किया जाएगा आपसे नमबर एस आए नेश्ट कुशन है ब्लाक इस्टुमेंट के लिए डिस कनेक्शन नोटिस स्विकार करते समय इस्टेशन मास्टर इस नोटिस पर प्रिश्टांग करेगा की ब्लाक सेक्शन फिरी है आपसे नमबर आपका भी सही है नेश्ट कुशन है गार्ड ड्यूटी के लिए रिपोर्टिंग के अधिकरित अस्थान पर घड़ी या इस्टेशन की घड़ी द्वरा अपनी घड़ी सेट करेगा और लोको पालेट को समय की सूचना देगा और प्रिविश्ट करेगा तो कहां पर करेगा CTR में करेगा पर आने वाली वाहनों की प्रिविश्ट करने के लिए पहले वाहन को प्रिविश्ट करने के लिए अधिकार पत्र दिया जाएगा तो होम सिग्नल के लाइन ब्लाक के दौरा सही लाइन पर आने वाले बाहनों के प्रिविस्ट करने के लिए प्रिविस्ट करने के लिए अधिकार पत्र होम सिगनल के लिए दिया जाएगा आप्शन नमर आपका ए सही है नेस्ट कुईशन है आउटिंग साइडिंग के इंगित करने के लिए मार्क बोड होता है तो यस बोड से डिनोट करते हैं आप्शन नमर सी सही है खत्रा पहलो में स्टाफ सिंगनल पास करना प्रकार की दुरबटना है तो यह है सांकेतिक दुरबटना आप्शन नमर आपका डी सही है नेस्ट कुईशन है रेलिव अधियम 1989 की धारा किसके अंसार बिना टिकेट के यात्रा करना निशिद्ध है तो पचपंग तो नेस्ट कुईशन जी अध्याय है तो कितनी अध्याय है अध्याय है आप्शन नमर भी सही है नेस्ट कुईशन प्राधिकरण को स्टेशन पर लोग को दिया जाता है जब आईवियस दोस्पोंड होता है प्राधिकरण को स्टेशन पर लोग को पालेट को दिया जाता है जब आईवियस दोस्पोंड होता है अचेंट है कि अज फ्राधिकरण को स्टेशन पर लोग को दिया जाता है कि अंगया तो दोनों लीए अप्शन में दोनों सही है PLCT और T3693 भी दोनों दिया जाएगा आपसन नमबर आपका 73 है तो ESWR के अनसार होगा नेस्ट कुश्चन है गेटमेन के साथ PN का आधान प्रदाश करने के बाद योजना में बदलाव की कारण स्टेशन मास्टर गेटमेन को योजना को रद करने के बारे में सूचित करेगा तो नमबर देगा प्राइबिट नमबर देगा फिर से सूचित करेगा तो आपसन नमबर आपका नेस्ट कुश्चन है जब भी कोई संकेत जो एक काटे का पता लगा रहा है दो स्पून हो जाता है तो इस काटों को माना जाएगा गैर इंटरलाक किया गया है तो आपसन नमबर दीस है जब भी कोई संकेत जो एक काटे का पता लगा रहा है दो स्पून हो जाता है तो इन काटों को माना जाएगा गैर इंटरलाक किया जाएगा नेस्ट कुशन, 76 नमबर का कुशन, यनाई काम करने के दोरान, यल्पी, लोगों पालर सबसे बाहरी सामना करने वाले काटों को पार नहीं करेगा, भले ही संकेत को तब तक बंद ना कर दिया जाए, जब तक की प्रकार नहीं दिखाता है, तो काटे पर, काटे पर पी एच एस ना हो जाए, आपसर नमबर आपका बी सही है, यनाई काम करने के दोरान, यनाई काम करने के दोरान, लोकों पार सबसे बाहरी सामना करने वाले काटों को पार नहीं करेगा, भले ही संकेतों को तब तक बंद ना कर दिया जाए, जब तक की वा भी प्रदाप्त नहीं करता है, तो काटों पर PHS, नेस्ट कुशन है, PLCT जारी करने के लिए सभी ट्रेलों को पर रोक दिया जाएगा, तो सम्मक काटों पर रोका जाएगा, आपसर नमबर आपके, स्टार्टर पर रोका जाएगा, अगर PLCT दिया जाता है, तो वहाँ स्टार्टर पर रोक के काड़ी को सिगनल आन होता है, तो यलपी लोको पाइलट इंतजार करेगा, रात के दौरण जब गेट सिगनल आन होता है, तो क्या करेगा, रात करी, तो दो मिनिट रुख के पार करेगा, आपसर नमबर आपका, भी सही है, नेस्ट कुशन है, जब लूप लाइन एक्सल काउंटर को रिशेट करने के लिए स्टेशन मास्टर कमचारी का सहयोग लेगा, आपरेटिंग और एस एस एंटी डिपार्टमेंट का लेगा, आपसर नमबर आपका, सी सही है, नेस्ट कुशन है, प्रारमिक लिए सामने मद्ध लसार के बिबों को बंद करने की जिम्मेदारी किसकी है तो TXR स्टाप की होती है, आपसर नमबर आपका, सी सही है, प्रारमिक लिए सामने मद्ध लसार के डिबों को बंद करने की जिम्मेदारी किसकी होती है, TXR की होती है, नेस्ट कुशन है, एक सेवान रिबित रेल कर जाए जिसका कैस उसकी सेवान रिबित के बाद खत्म कि उस पर सरकारी नाराज़्गी जारी करने के लिए सच्छम प्राधिक्यारी कौन है तो कौन होता है तो जी एजियम और जीयम होता है आप से नबर आपका सी सही है कि नेस्ट कुश्चन है कि डिये डिये नियम उन्नेशो आंशर किस पर लागू नहीं होता है कि तो आप रेटिग अप्रेंटिस पर नहीं लागू होता है अस्थाई कर्मचारी पर लागू होगा आपसे नमबर आपका को नेस्ट कूश्चन है चार्ज किये अधिकारीयों द्वारा चार्ज ग्यापन का जबाब दें आप्शन नमबर 10 दिन के अंदर देना होता है चार्ज कियेगे अधिकारियों द्वारा चार्ज ग्यापन का अधिश दे 10 दिन में क्या यहां आवश्य कि मुश्ताज अधिकारी को चार्ज कियेगे अधिकारी को रेक में परियाप्त रूप से वरिष्ट होना चाहिए ए अप्षन सही है हमेशा आई ओ परिष्ट होना चाहिए नेस्ट कुशन है अपील के विचार के लिए कौन सा नियम अनुमिया है तो रूर बाइस है आप्षन नंबर भी सही है किन परिस्तितियों में एक तरफा पच्छिय सकती है तो पूश्टास अधिकारी से पहले चार्ज अधिकारी दो से अधिक अपसरों पर उपस्थित नहीं हो है तब हो सकता है किन परिस्तितियों पर एक तरफा परिच्छिय जाच की जा सकती है कब होगा पूश्टास अधिकारी से पहले चार्ज अधिकारी दो से अधि अपसरों पर उपस्थित नहीं है नेस्ट कुशन है डी एंड डी एंड ए डी एंड आर नियम डी आर नियम उन्ने 68 के तहट किसी भी रेल कर्मचारी के खिलाब कारवाही शुरू करते समय कितने समय के मानक रूपों का उप्यूप किया जाता है टो यह ग्यारा मानक रूपों का उप्यूप किया जाएगा आपसर नुम्बर सी सही है नेस्ट कुशनेक्या तर्द रेलेवे सेवक को लेडिख करने के मामले में के अनृकंपा भत्ता पर बिचार किया जा सकता है आपसर नबर आपका सी सही है कि निलंबन मामलों की समीच्छा की जाती है तो ये तीन माह के बाद किया जाता आप्शन नमबर सी सही है नेस्ट कुशन सेवा से हटाने के मामले में रेलवे कर्मचारी को फिर से निवकि को किसके द्वारा विचार किया जाएगा तो संसोधित पदाजिकारियों से अधिक बड़े ग्रेड में आप्शन नमबर सी सही है नेस्ट कुशन एक डिवीजन से दूसरे डिवीजन में अस्थांतरन पर एक कर्मचारी पोस्टिंग के नए अस्थान पर डिवीटी के लिए रिपोर्ट नहीं करता है तो अनुसासनात्मक कारवाही करने के लिए सच्छम प्राधिकारी होगा बी आपसन सही है नए तरह पर डिवीजन के चलेगा डिवीजन अस्थान पर डिवीजन के अनुसार क्या तरह पर डिवीजन पर डिवीजन के अनुसार क्या एक दंड के दिए लिए पूश्टाज का आश्वासन अथ्वा परामर्स अथ्वा सरकारी नाराजगी के लिए गठित कर सकती है आपसन नमबर भी सही है डिए डिए अन्ड ए नियमों के तहत दंड नहीं है आपसन नमबर आपकर भी सही है सच्छम अधिकारी द्वारा लागू की जाने वाली सज्जा को हटाया जाता है छे महिने में नेस्ट पूश्चन है जिने सेवा से हटा दिया जाता है या बर्ठाज किया जाता है तो रेल्वे करमचारी को अंपंपा भत्ता देने के लिए वर्तमान नियम क्या है तो यह है आरे अस्पेंसर नियम के नियम 1965 के नियम है कोई 65 का नियम होई है उसके अंसार होगा नेस्ट कूश्चन जर निलंबन के तहत एक करमचारी को कानून की अधालत द्वारा वरी कर दिया जाता है तो पूर्ण वेतन और भत्ता प्रदान किया जाएगा नेस्ट कूश्चन है किसी भी मामले में PHOD को संसोधित प्रादिक्रित में प्लैंटी को बढ़ाया तो CO आगे अपील कर सकते है आप्शन नमबर A सही है जब जाच आवश्यक नहीं है CO दौरा एडिट चार्ट नेस्ट कूश्चन है जब एक निलंबन के तहत रखा गया कर्मचारी परुंत एक मायनर दंड आरोपित है का निलंबन अवद किसके रूप में मानी जाएगी आप्शन नमबर सी सही है नेस्ट कूश्चन गड़ना प्रभाव के बिना तीन साल से अधिक की अवद के लिए बेतन के समय के बेतनमान में एक निचले चरण में कमी और उसकी पैंसन पर प्रतिकूल प्रभाव नहीं है कि सेवान रिवित के बाद एक चार सीट के वल द्वारा जारी की जा सकती है तो यह राश्पत की द्वारा ही किया जा सकता है आपस नमबर सी सही है किसी भी वर्स सीधी को आठ वे शिडूल में जोड़ा जा सकता है किस वर्ष सिंधी को 8वे स्टूल में जोड़ा गया था तो यह जोड़ा 1963 में जोड़ा गया था आफ्शन नमर 20 है संग के अरिकारी अरिकारिक उद्देशों के लिए किस परकार के अंको का उप्यू किया जाता है तो भारती अंको का अंतराश्टिय रूप आफ्शन नंबर A सही है 1965 तक भारत संग के अधिकारिक उद्देश के लिए मुख्य भासा और सह अधिकारिक भासा कौन सी थी B आफ्शन सही है अंग्रेजी भासा थी और हिंदी सह अधिकारिक भासा थी Next question है वर्तमान में अधिकारिक भासा पर संसदिये समित में कितने उप समितियां है तीन उप समितियां है आफ्शन नंबर B सही है समिधान के भाग सत्रा में कितने अध्याए है तो चार अध्याए है Next question वर्तमान में समिधान की आठ्वियां सूची में कितनी भासाएं सूची बद्ध है बाइस भासाए है Next question है बैटकों की आधिकारिक भासा कार्मीत समिति की अध्यक्ता क्या है तो एक बार मित मतलब तीन महिने में एक बार होता है एक बार तीन महिने Next question है पहले आधिकारिक भासा आयोग का चार्मियन कौन था चियर्मैन कौन था तो B option सही है C B जी खेर थे option नमबर B सही है Next question है राजिविधान सम्हाओं में ब्यापार के लिए उप्योग किये जाने वाले भासा के संबंद में समिधान की किस हिस्से में और किस लेक में प्रावधान मौजूद है A option सही है भाग 6 का अनुच्छे 210 110 नमबर का question है समिधान के किस लेक में अधालतों आदमी उप्योग किये जाने वाले भासा के बारे में प्रावधान सामिल है तो अनुच्छे 348 से 349 के बीच में है समिधान के किस लेक में अधालतों आदमी उप्योग किये जाने वाले भासा के बारे में प्रावधान सामिल है अनुच्छे 348 से 344 तो टोटल 110 पूशन थे वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब जरू करेगा अगला वीडियो फिर लेकर आएंगे तब तक के लिए नमस्कार धनिवाद थेंक्यू आला अप्यूद